क्या 10 महीने बाद गाजा यूद में अब हमास जीतने लगा है? क्या जमीन के उपर इसराइल जीत रहा है और जमीन के नीचे हमास बाजी मार रहा है? ये दावे इसलिए के जाने लगे हैं क्योंकि उतरी गाजा में एक ऐसी सुरंग मिली है जिसमें रेलवे ट्रैक बिछे हुए है हैरान की बाद तो ये हमास इस ट्रैक पर ट्रेन दोडा रहा है जिसे मिसाइले और रॉकेट भरे पड़े हैं सुरंग में पूले जिन हमास ने पल्टा युद्ध लगभग 11 वहीने से इसरेली सेना पूरी गासा में भयंकर हवाई और जमीनी हमले कर रही है लेकिन इसके बावजूद हमास इसरेली सेना पर जबरदस्ट पल्ट वार कर रहा है लगभग 350 दिन से इसरेली सेना पूरी अगासा में चुन चुन कर हमास की स्तुरंगों को धमाकों से उडा रही है लेकिन उसके बावजूद हमास के स्तुरंगी लड़ा के इसरेली सेना टैंक, बुल्डोजर और बखतर बंद वाहनों पर भेंकर हमले कर रहे हैं यकीन करना मुश्किल है, लेकिन हमास की स्तुरंगों के बारे में ऐसा खुलासा हुआ है जिसने परधान मंतिर नेतन याहू के होश फाकता कर दिये है इसरेली सेना ने दावा किया है कि हमास की स्तुरंगों में रेलवे ट्रैक मिले हैं जिसे ये साबित होता है कि हमास की स्तुरंग नेटवर्क के बारे में जितना इसरेली सेना जानती थी उससे कहीं ज़ादा पेचीदा और विशाल स्तुरंग नेटवर्क हमास के पास मौजूद है हम आपको एनिमेशन के जरिये समझाने की कोशश कर रहे हैं कि हमास के स्तुरंग में रेलवे नेटवर्क कैसे और ये कैसे काम करता है हमास की स्तुरंगों से जुड़े एक्सपर्ट के मताबिक उतरी गाजा और मध्य गाजा में जो स्तुरंगे इसरेली सेना को मिली है उन स्तुरंगों में रेलवे ट्रेक विशे हुए हैं दावों के मुताविक रेलवे ट्रेक वाली इन सुरंगों में चलने वाली दो से तीन बौगी वाली ट्रेनों में मिसाइल और रॉकेट फरे हुए हैं दावा किया गया है कि इन सुरंगों में हमास के कमांड सेंटर मौजूद हैं जहां से हमास के सुरंगी लड़ा के सुरंग से निकल कर इस्रेली सैने को और टैंकों पर भिशन हमले कर रहे हैं। कुछ दावों के मताबिक हमास के सुरंग में एक से लेकर तीन किलो मिटर तक रेलवे ट्रेक बिचे हुए हैं जिन पर हमास के बुलेट ट्रेन चलती है। सिनवाज ने अपने लड़ाकों को साफ आदेश दिये हैं कि सुरंगों से ही युध करो सुरंगों से इस्रेली सेना को ट्रैप में फंसाओ खान यूनुस के कसाई के नाम से कोख्याद सिनवाज को सुरंग युध में बेहत माहिर माना जाता है यही वज़ा है कि जब से सिन्वार हमास का चिफ वना है तब से इसरेली सेना पर सुरंगों से हमले बेहत तीज हुए है जरा हमास की तरफ से जारी इस वीडियो को देखिए जिसकी हर तस्वीर में इसरेल के टैंक और सैनिकों के चीठडे उड़ते दिख रहे हैं हमास के वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि हमास के लड़ा के बारुदी सुरंगों और बंबो इसरेल के मरकावा टैंक के नीचे लगा कर उसे उड़ा रहे हैं इसरेल के टैकों से महज़ 10 से 20 मिटर दूर मौजूद सुरंगों में मौजूद हमास लड़ा के रफा में इसी तरह से रॉकेट लॉंचर से इसरेली सेना पर हमला कर रहे हैं गौर करने वाली बात है कि रफा में इस वक्त हमास की केवल चार बेचैलियन ही बची होने का दावा किया गया है जो इस वक्त रफा में इसरेली सेना दस महीनों से 95 से जादा सुरंगों को उडाने का दावा कर रही है लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि इसरेली सेना की नाग के ठीक नीचे हमास सुरंगों से आसानी से हमले कर रहा है यही वज़े है कि इसरेली सेना के चीफ लेटेनेंट जनरल हर्जी हलेवी ने अपने टॉप कमांडरों के साथ मीटिंग में दो चुक कह दिया है कि हमे हमास के कमांडरों कमारने से जादा हमास की सुरंगों को तबाह करने पर तकान दिना होगा इसरेली सेना के चीफ हर्जी हलेवी अच्छी तरह से जानते हैं कि सुरंग बंकर से जादा मजबूत हैं और चक्रवियू से जादा पेचीदा है कुछ दावों के मताबिक 15 साल में हमास नेंडर ग्राउंड गाजा मेट्रो बनाया है एक समय इसरेली एकसपर्ट ने यह अनुमान लगाया था कि पूरे गाजा में सतह से 15 फिट से लेकर 200 फिट नीचे तक करीब 300 मिल लंबी सुरंगे हैं मगर उनका यह अनुमान उस वक्त गलत निकला इसरेली सेना के कोगाजा में धाई मिल लंबी सुरंगे मिली हैं जिसमें विशाल अंडरग्राउड फैक्टरिया पेंट की हुई सुंदर दिवारे टाइल्स वाली फर्ष सिलिंग फैन और एसी समय लगजरी फूल भुलेया का पता चला है अनुमान के मताबिक सुरंगे 500 मिल से जादा लंबी हो सकती हैं इसरेली डिफेंस फोस ने एक बड़ी करवाई में डेड़ हजा से जदा टैनल शाफ्ट भी खोज निकाली है इन सुरंगों को बनाने में 6000 टन कंक्रीट का इस्तमाल किया गया है जबकि 1800 टन मेटल का इस्तमाल सुरंगों में किया गया है 5700 सुरंग शाफ्ट बनाई गई है लगबग एक अरफ डॉलर का खर्च सुरंग बनाने में आया है माना जाता है कि इन सुरंगों पर मिसाइल हमले भी कई बार नकाम हो जाते है यही वज़ा है कि अब नेतनियाहू कमांडर की मीटिंग में साफ कह रहे हैं कि हमास का सफाया तभी होगा जब पूरे गाजा पत्टी में सुरंगों का सफाया होगा आप जरा इस वीडियो को देखिए खुदने दनाहू नक्षे पर समझा रहे हैं ही कि कैसे गाजा युद इसरेल के वजूद के लिए चैलेंज बन चुका है गाजा बॉर्डर मिशर सीमा कैसे इसरेल के लिए जी का जंजाल बचुका है आप इसे हमास के गाजा मेट्रों से समझ सकते हैं जो सुरंगों का ऐसा निटॉर्क है जिसने 11 महीने की जंग के बाद भी इसरेली सेना समझ नहीं पाई है हमास के सुरंगों से जुड़े इसरेली एक्सपर्ट के मताबिक सुरंगों के जाल को समझने और समझाने के लिए हमास ने एक हैंडबुक बना रखी है जो हमास के सुरंग लडाकों को दी जाती है इस हैंडबुक के आधार पर सुरंग का सिस्टम काम करता है अगर इस्रेली सेना सुरंग के दरवाजों को खोलती है तो उसमें आटोमेडिक बम धमाके होते हैं जिसे इस्रेली सैनिक कई बार मारे जाते हैं हमास के हैंडबुक के मुताबिक सुरंग पर इजरेली मिसाइलों का मामूली असर होता है कभी-कभी मिसाइल बे असर साबित होती है IDF को उतरी गाजा के नीचे बीची सुरंग के अंदर रेलवेर ट्रैक मिला है IDF के मताबिक गाजा डिवीजन, उतरी गाजा ब्रिगेड और यह लोम यूनिट के इंजिनेरिंग सैनिकों ने हमास टेन का पता लगाया है दावा किया गया है कि हमास हैंडबुक में सुरंग उपरेशन के पूरी जानकारी दी गई है रिपोर्ट के मताबिक हैंडबुक में बताया गया है कि सुरंग के अंदरंग धीरी में चलते समय लड़ाकों को इंफ्रारीड से लैस, नाइट विजन, चश्मे के जरुरत होती है लड़ाकों को भूमी गतने टिवर्क के भीतर हत्याच चलाने के तरीके के बारे में साउधानी बरतनी होती है ये भी हमास हैंडबुक में बताया गया है चनरल बैचल एस्टेट जी के जरRIpart में इसरेली मिसाईलों को तबाह करने का प्लैन तक बताया गया है हमास के हमले का ये वीडियो देखिए इन वीडियो में हमास ने इसरेली सेना पर हमले का दवा किया है गाजा में तेल, अलहवा, इसरेली बॉल्डोजरों और सैनिकों को हमास ने तबाह किया है इसे वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि हमास के लड़क इसरेल के उस बॉल्डोजर को थमाके से उड़ा रहे हैं जो बारूदी सुरंगों को तबाह कर रहा था हमास के लड़ा के सीधे सीधे पी-एम ने तर्याहो को चेताओनी दे रहे हैं कि गाजा में इसरेली सैनिकों का कबरिस्तान बन जाएगा और हमास हर हाल में गाजा जंग जीत लेगा कुल मिलाकर हमास के सुरंग इसरेली सेना के लिए ऐसी चुनोती बन चुकी है जो लगबक 14 महीने की जंग के बाद भी इसरेली सेना के सामने सबसे बड़ा चैलेंज है कर दो